जून 16 तारीक 2013 देव भूमी उत्तराखन में तब की कॉंग्रेस सरकार ने अलकनंदा नदी में 330 मेगावाट हाइड्रो इलेक्ट्रिक डैम का निर्मान करने के लिए माताधारी देवी जी के प्राचीन मंदिर को जल मगन कर दिया था और मंदिर जल मगन होने के कुछी घंटों के अंदर ही केदारनात में एसी तबाय आई जिसको आज भी लोग याद करके काप उठते हैं माताधारी देवी जी उत्तराखंड के रक्षक देवी हैं कहने का तात्परिय यह है कि देव भूमी उत्तराखंड कोई साधारन स्तान नहीं है भारत वर्ष का अती प्राचिन एवं आध्यात्म का केंद्र है परन्तु आज उसका अस्तित्व हमारे आखों के सामने मिट रहा है जै और पराजय का विचार छोड़ के करतव्य पर्ध्यान दर अपने आप दू हो जाएगा इंडियन स्पेस रिसर्च और्गनाजीशन इसरो भारत की अतीव स्वस्षिनिया स्पेस एजेंसी ने जोसी मट को लेकर सेटलाइट इमेजस प्रकासित की है जिनको देख आने को लोगों की सासे रुक जाएगी पूरा का पूरा जोसी मट एक साथ धसने वाला है इस इमेज के जरिये इस रोका कहना है की पिछले बारा दिनों के अंदर ही पूरा का पूरा जोसी मट पांच दसमलोग चार सेंटिमीटर धस चुका है तो वहीं इस image के जरिये इस रोका कहना है कि एप्रिल 2022 से लेके नवेंबर 2022 यानी 7 महीनों में पूरा जोसी मठ 8.9 cm धस चुका है ये जानगारी अती विचलित करने वाली है विशेस रूप से जोसी मठ में रहे स्तानियल लोगों के लिए पूरा का पूरा जोसी मठ जिसमें सामिल है आर्मी का एरिया भगवान नर सिंग जी का प्राचीन मंदिर एवं आदी गूरु संकराचार्य जी का तपोस्तली सब के सब धर्ती में समा जाएंगे तो वहीं केदारनात एवं बद्रिनात धाम जाने का मुख्य रस्ता भी हमेशा हमेशा के लिए बंद हो जाएगा ये सब सोचके ही मन विचलित हो उटता है थोड़ा कलपना कीजिए वहां के स्तानिय लोगों का क्या हाल हुआ होगा ये एक ऐसा विनास है जिसको टाला नहीं जा सकता और इससे बड़ा चिंता का विशे यहा है कि जब देव भूमी में ही विनास का आरंब हो चुका है तब हम सब कल्यू के यंत से केसे अपना मूँ मोड सकते हैं दोहजार एकीस में मैंने इसी चैनल पे कहा था कि छे सो सालो पुर्व पंच सखाओ ने भविश्य मालिका गरंथों के माध्यम से कहा है कि हिमाले कल्यू के यंत के समय गायब हो जाएगा अर्थ खंड खंड होकर तूट जाएगा तब सब को ये कालपनिक लग रहा था और आज पूरा चित्र सब के सामने है कर्मो का फल तो सभी को भोग करना ही पड़ेगा इससे कोई न बच पाएगा जै जगन्नात जै पंच सखा जै हिन